दोस्तों, क्या आपको पता है कि आप ChatGPT का यूज करके हाईली Converting email marketing या ईमेल के रिजल्ट्स लेकर आ सकते हैं, जिनसे आप अपने कन्वर्जन रेशो बढ़ा सकते हैं, ओपनिंग रेशो बढ़ा सकते हैं कि अगर ईमेल्स ओपन नहीं हो रही अब लोग आपकी ईमेल ओपन करना शुरू कर देंगे, अगर आपकी सेल्स नहीं आ रही सेल्स ग्रो हो जाएगी, अगर आपको लीड्स नहीं आ रही लीड्स आनी शुरू हो जाएंगी। और ये सब कुछ ईमेल मार्केटिंग में करा जा सकता है, कन्वर्जन्स बढ़ाए जा सकते हैं अगर आपको सही तरीके से ChatGPT जैसे एआई पावरफुल टूल का यूज करना आ जाए तो। उसी के ऊपर ये step by step practical tutorial है जो आपके ईमेल मार्केटिंग के तरीके को बदल के रख देगा, आसान बना देगा, प्रोडक्टिव बना देगा, हाई कन्वर्जन्स प्रोडक्ट। तो दोस्तों इसके लिए आप पूरे वीडियो को एंड तक देखिएगा, जो सिखा रहे हैं उसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट कीजिएगा। और इससे पहले चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि इंपॉर्टेंट वीडियोस और कोर्सेज मिस ना हो। एक और इंपॉर्टेंट अपडेट, marketingfundas आप लोगों के लिए महाबंडल कोर्स लेकर आया है जिसके अंदर 50 से भी ज्यादा high paying advance latest skills हैं विद सर्टिफिकेशन। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, इस वीडियो को पूरा देखने के बाद जरूर उस पर क्लिक करके पूरा चेकआउट कीजिएगा। तो दोस्तों चलते हैं और सीखते हैं। Digital marketing services, training, consultancy के लिए दिए हुए नंबर पे Call कर सकते हैं, हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं।
पिछली वीडियो में हमने प्रॉम्प्ट्स के बारे में जाना और इस पर्टिकुलर वीडियो में भी हम थोड़ा सा और प्रॉम्प्ट के बारे में डीपली बात करेंगे, किस तरीके से हाईली कन्वर्टिंग, अ, कंटेंट जनरेट कराया जा सकता है ChatGPT के थ्रू, उस चीज को सीखेंगे। ठीक है, तो चलिए डायरेक्टली चलते हैं हमारे ChatGPT टूल के अंदर और क्रिएट करते हैं कुछ highly converting emails. So guys, जैसा कि आप देख सकते हैं ChatGPT के अंदर आ चुके हैं हम। ठीक है, अब यहाँ पे एक और हम न्यू चैट ले लेते हैं। अगेन हम एक नई, अ, चैट हम स्टार्ट करते हैं जहाँ पे हम दोबारा से सारी चीजें करने वाले हैं। सबसे पहले हम रोल डिफाइन करेंगे, सिचुएशन डिफाइन करेंगे, then जो हमारा रिक्वायरमेंट है वो डिफाइन करेंगे। ठीक है, तो रोल इस बार भी हम रखते हैं एक्ट एज, इस बार कंटेंट राइटर रख लेते हैं, act as a content writer. ठीक है, या फिर कंटेंट राइटर, ठीक है, कोई नो इशू। नाउ यहाँ पे हम जो हमारा सिचुएशन है वो भी डिफाइन कर देते हैं। I am working on a project. Again मैं सेम तरीके से ही एक प्रॉम्प्ट डिजाइन कर रहा हूँ। ठीक है, project on e commerce brand. ठीक है, e commerce brand. Right now I am working on their पोर्टेबल फैन email marketing, ठीक है। इस तरीके से हम उप्स, ये मैंने एंटर कर दिया, एनीवेज गलती हो जाती है। एक काम करते हैं, हम जस्ट सिंपली इसको कॉपी कर लेते हैं, इसको हम डिलीट कर देते हैं, ठीक है। एक नई चैट ले लेते हैं और यहाँ पे हम दोबारा से स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। आप इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा गाइस, मैं आपको समझा दे रहा हूँ बार बार। ओके, कॉपी भी नहीं हुआ कंटेंट, नो इशू, दोबारा से लिख लेता हूँ। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, आप एंटर जब भी दबाएंगे तो ये जो है मैसेज बेसिकली आपका जो प्रॉम्प्ट है वो चला जाएगा। तो आप जब भी एंटर दबाए शिफ्ट करके एंटर दबाए यहाँ पे, ठीक है। जो भी आप लिखेंगे शिफ्ट करके दबाए, आई मीन नॉट शिफ्ट, एक मिनट, यस, शिफ्ट करके एंटर दबाए, नॉट कंट्रोल। कंट्रोल एंटर दबाएंगे तो वो चला जाएगा, या फिर एंटर भी दबाएंगे तो वो चला जाएगा, ठीक है। तो शिफ्ट एंटर दबाए जब भी आप दबाएंगे, अगर आपको लाइन चेंज करना है बेसिकली, ठीक है। मैं दोबारा लिख लेता हूँ। So guys as you can see, मैंने यहाँ पे थोड़ा सा एक प्रॉम्प्ट लिख लिया है, जैसे कि act as a content writer मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया। यहाँ पे मैंने जो सिचुएशन है वो भी डिफाइन कर दिया कि I am working on e com on an e commerce project right now, I am going to do email marketing for their portable fan, ठीक है, that can be connected to power bank और लैपटॉप फॉर वर्क, टू वर्क होना चाहिए यहाँ पे, टू वर्क और टू रन लिख सकते हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे मैंने ये चीज़ भी मेंशन कर दिया कि it doesn't have any battery, ठीक है, यहाँ पे ये चीज़ भी डाल दिया। अब यहाँ पे टास्क जो है बेसिकली जो रिक्वायरमेंट है वो भी डाल देता हूँ। Now you need to provide me the emails for different या फिर various stages of email marketing, right. ये मैंने लिखा और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ reply okay boss if you understood, ठीक है। ये चीज मैंने यहाँ पे डाल दी। मैंने यहाँ क्या बोला यहाँ पे कि you need to provide me with the emails, ठीक है, emails for various stages of email marketing, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके से मैंने लिखा और मैंने इससे बोला कि, अ, रिप्लाई मी ओके बॉस, यहाँ पे ओके मैं बॉस हटा देता हूँ, ये हटा दिया, हाँ, okay boss if you understood, ठीक है, अगर आपको समझ आया तो मुझे ओके बॉस करके रिप्लाई दो, ठीक है। अब मैं अगर एंटर करूं तो ये कुछ इस तरीके से मेरे को रिप्लाई देगा, ये देखिए, ठीक है। अब सबसे पहले इसने क्या किया, ओके बॉस से रिप्लाई दिया मेरे को कि okay boss I understand, below I created a series of email template for your portable fan, ठीक है, e commerce project covering various stages of email marketing. अब यहाँ पे मैंने थोड़ी सी चेंजेस करी है अपनी ईमेल मार्केटिंग में, और इसमें पूरे स्टेजेस, बेसिकली जो स्टेजेस होते हैं कि अवेयरनेस स्टेज और, अ, कंसीडरिंग स्टेज, पूरे स्टेजेस के हिसाब से उसने ईमेल टेम्पलेट्स बना के दे दिए। देखिए एक पाँच छः छः टेम्पलेट्स उसने मेरे को बना के दिए। अब यहाँ पे सबसे पहले स्टेजेस भी इसने मेंशन किए हुए हैं। पहला जो स्टेज, स्टेज है इंट्रोडक्शन मेल, ठीक है, जिसमें welcome to the cool breeze club, इस तरीके से इसने एक टाइटल दिया यहाँ पे, ठीक है। सब्जेक्ट लाइन क्या रखी है, stay cool anywhere with our portable fan, ठीक है। हाय, यहाँ पे सब्सक्राइबर का नेम और ये पूरा यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। छोटी मोटी चीजें। अब यहाँ पे आप अपने प्रॉम्प्ट के अंदर अगर ये, अ, सब्सक्राइबर का नाम तो नहीं, लेकिन हाँ कंपनी का नाम डिफाइन करते हैं, प्रोडक्ट का पूरा नाम डिफाइन करते हैं, तो वो चीज़ भी इसके अंदर वो डाल देता। अगर आप नहीं डालोगे तो ये कुछ छोटा मोटा एग्जाम्पल ले लेगा, जैसे कूल ब्रीज क्लब इसने एक प्रोडक्ट का नाम या फिर ब्रांड नेम इसने एग्जाम्पल के तौर पे ले लिया, जिसे आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो सेकंड स्टेज है कि प्रोडक्ट फीचर ईमेल, जिसमें प्रोडक्ट के फीचर्स ये बता रहा है, compact and light weight, whisper quiet operation, मतलब काफी शांत है, यूएसबी पावर्ड कन्वीनियंस है, ठीक है, जो कि ची-, जो चीज़ मैंने अपने प्रॉम्प्ट के अंदर मेंशन किया था। देन जो थर्ड ईमेल है लिमिटेड टाइम ऑफर ईमेल, जिसमें अब ये थोड़ा सा स्केर्सिटी क्रिएट कर रहा है कि जो ऑफर है वो सिर्फ सात दिन के लिए वैलिड है। उसके बाद प्रोडक्ट टेस्टिमोनियल ईमेल, अब यहाँ पे एक टेस्टिमोनियल भेजा है इसने कि किस तरीके से सारा, सारा कोई मतलब एक एग्जाम्पल के तौर पे इसने एक ग्राहक ले लिया, कस्टमर ले लिया, उनको उनका क्या रिव्यू है हमारे प्रोडक्ट के ऊपर कि I take this fan everywhere I go, it's a life saver for hot weather. इस तरीके से उसने टेस्टिमोनियल ईमेल भी क्रिएट कर दिया। ये भी आप अपने यूजर को भेज सकते हैं। तो एक एक करके आप पूरे जो ईमेल से इनको आप सीक्वेंस में सेट करके भेज सकते हैं, ठीक है। और जो लास्ट है वो है abandoned cart email. Abandoned cart email क्यों इसने डाला? लेट्स से कि आपका कोई यूजर ये चार में से कोई भी ईमेल उस तक पहुंचती है, जब भी किसी भी स्टेज पर वो पहुंची और उसने, अ, वेबसाइट विजिट किया, प्रोडक्ट को कार्ट में डाला, बट उसने परचेज नहीं करा, तब ये अबैंडन्ड कार्ट ईमेल उसको जाएगी, जहां पे कस्टमर को दोबारा से रीगेन करने की कोशिश की जाएगी, जहां पे आप समझाएंगे कि ये जो प्रोडक्ट है काफ़ी अच्छा है और आप इस डील को मिस मत कीजिए, सो that कि जो वो कस्टमर कार्ट में प्रोडक्ट को डाल के छोड़ के चला गया वो वापस आ सके और प्रोडक्ट को परचेज कर सके। तो यहाँ पे आपने सीटीए भी दे दिया, कंप्लीट योर परचेज, इस तरीके से, ठीक है। और लेट्स से कि आपका जो प्रोडक्ट है वो परचेज होता है, तो यहाँ पे थैंक यू मेल भी इसने क्रिएट करके दे दिया, पूरी सीक्वेंस का इसने एक प्रॉपर बना के दे दिया, ठीक है। अब यहाँ पे आप इसको नया प्रॉम्प्ट भी दे सकते हैं कि write an email sequence for twenty thousand, let's say हम एक पावर बैंक की बात कर रहे हैं इस पर, ठीक है, M E H power bank by Flipkart, तो ये हमने एक एग्जांपल ले लिया जस्ट, ठीक है। यहाँ पे हमने ये डाल दिया और यहाँ पे हम ईमेल सीक्वेंस डाल देते हैं या फिर ईमेल टेम्पलेट सीक्वेंस डाल देते हैं, ठीक है। हमने ईमेल टेम्पलेट सीक्वेंस डाल दिया और यहाँ पे एक चीज़ और मेंशन कर देते हैं हम सेकंड लाइन में कि create emails, emails for all the stages, stages अरे यार ऑफ email marketing, राइट। यहाँ पे स्टेजेस की हमारी स्पेलिंग गलत हो गई, ये हमने सही किया, ठीक है। इस तरीके से हमने सेकंड लाइन में प्रॉम्प्ट ऐड किया। क्रिएट की भी हमारे यहाँ थोड़ी सी मिस्टेक हो गई, सॉरी फॉर दैट। अब मैंने एंटर दबाया तो अभी अगेन एक नए प्रोडक्ट की हमारी ईमेल मार्केटिंग के लिए पूरा सीक्वेंस क्रिएट कर रहा है, as you can see here, ठीक है। अब आपको लगता है कि कोई स्टेज मिस हो गया जिसे ऐड करना चाहिए था, आप उसे दोबारा से एक प्रॉम्प्ट देकर वो भी बोल सकते हो कि you left this stage, please add this into the sequence, इस तरीके से आप बोल सकते हैं, ठीक है। अब एज यू कैन सी जो पूरी सीक्वेंस है इसने रेडी कर दी छह ईमेल्स की। आई होप आपको समझ आया होगा जो प्रोसीजर है, ठीक है। इस तरीके से अब देखिए दोबारा से जो हम, अ, पावर बैंक का हमने ऐड किया, इंट्रोडक्शन, ईमेल, वेलकम, अब अगेन इसने पूरा सब्जेक्ट लाइन वगैरह सब इसने हमें प्रॉपर दिया और हमने जो प्रोडक्ट नेम डाला था फ्लिपकार्ट वो भी हमारा यहाँ शो कर रहा है, ब्रांड नेम जो हमने डाला था, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे आप, आप चाहें तो इसे जो फीचर्स है उसको टेलर कर सकते हैं थोड़ा बहुत, देन कोई अगर स्टेज मिस हो गया उसको ऐड करा सकते हैं। ये टोटली आपके ऊपर है किस तरीके से आप चीज़ों को रि-, अ, रिफाइन करते हैं, ठीक है। जस्ट आपने शुरू में ये कुछ चीज़ें डिसाइड कर दी, उसके बाद अपने हिसाब से आप सारी चीज़ें इससे करवा सकते हैं, ठीक है। और अगर आप चाहें यहाँ पे भी इस स्टेज पर भी आके आप इसको कुछ लिमिटेशंस ऐड करना चाहते हैं वो भी आप लगा पाएंगे कि अगर मैं यहाँ पे भी आके इसको बोलूँ कि don't use buzz words from now onwards, तो वो इसके बाद बज वर्ड्स को यूज नहीं करेगा, ठीक है। इस तरीके से आप चीज़ों को डिफाइन कर सकते हैं। आई होप आपको समझ आया होगा प्रॉम्प्ट कैसे लिखे जाते हैं, प्रॉम्प्ट कैसे बनाए जाते हैं और किस तरीके से आप प्रॉम्प्ट की मदद से अपने जो बेस्ट रिस्पॉन्सेज है अपने चैटबॉट टूल की तरफ से पा सकते हैं। तो इसी के साथ इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बेहद पसंद आया होगा। पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। दोस्तों, अगर आप डिजिटल मार्केटिंग की सर्विसेज या डिजिटल मार्केटिंग की Training लेना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट marketingfundas डॉट कॉम पर जा सकते हैं या हमारे दिए हुए नंबरों पर Call कर सकते हैं। Marketingfundas आप लोगों के लिए एक महा कोर्स लेकर आया है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जिसके संग आप लर्निंग अर्निंग इंस्टेंट स्टार्ट कर सकते हैं। Thank you for watching Marketing Fundas.